हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आपको क्या लगता है कि आप YouTube पर वीडियो बनाकर अपलोड कर देंगे और आपका views आ जाएगा? दोस्तों कभी भी नहीं आ सकता है। आपकी वीडियो पर हमेशा 5 से 6 views आता रहेगा, 10 से 15 views आता रहेगा, उसके बाद आपका views नहीं आएगा। वीडियो को अपलोड करने से पहले, वीडियो को अपलोड करने के बाद हमें बहुत कुछ करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है वो बताने से पहले थोड़ा सा साइड में स्क्रीन पर प्रूफ देखिए। यहां पर दोस्तों मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो को अपलोड किया था, 3 महीने पहले मैंने इसे अपलोड किया था, 3 लाख से ज्यादा इस पर views अभी तक आ चुका है और ये वीडियो अभी भी यहां पर चल रहा है। मैं दोस्तों सबसे पहले चलूंगा इस वीडियो के एनालिटिक्स के अंदर। एनालिटिक्स के अंदर आने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं साफ साफ यहां पर दिखा रहा है 3 लाख से ज्यादा इस पर अभी जो, जो views है वो यहां पर हो चुका है। थोड़ा सा नीचे आऊंगा तो यहां पर दोस्तों हैरानी की बात तो ये है कि इस पर जो views है टोटली सबसे ज्यादा मतलब जो है YouTube सर्च से आ रहा है। ये मेरी जो वीडियो है YouTube सर्च में गई है, यानी परमानेंट लाइफ टाइम इस पर views आता रहेगा। इस वीडियो के अंदर मैंने दो काम किए थे। एक तो मैंने वीडियो को अपलोड करते वक्त किया था, उससे इस वीडियो पर कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ, इस पर views नहीं आया। लेकिन मैंने एक दो दिन बाद YouTube वीडियो को, इस वाली वीडियो को अपलोड करने के एक दो दिन बाद वो काम किया। जैसे ही मैंने वो काम किया इस वीडियो पर दोस्तों views आने लग गया और मेरी वीडियो यहां पर सर्च में चली गई और इस पर दोस्तों लाइफ टाइम जो है views अभी यहां पर आता रहेगा। मैंने क्या काम किया वो भी बताऊंगा। आपको क्या करना है, 6 से 7 views अगर आपका आ रहा है दोस्तों बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, ये जो views की समस्या है आपकी यहां पर कंप्लीटली दूर हो जाएगी। आपको केवल दो बातों का ध्यान रखना है, वीडियो अपलोड करते वक्त अगर उससे बात नहीं बनती है तो वीडियो को अपलोड करने के बाद क्या करना है, सारा कुछ आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको पता है यहां पर बकवास करने की आदत नहीं है, आपके लिए केवल दोस्तों वही लेकर आते हैं जो आपके लिए सही है। तो यार बिल्कुल भी देरी मत करिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके यहां पर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहां पर स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया है, आज की इस वीडियो में मैं आपको केवल दो काम बताने वाला हूं। एक काम आपको करना है YouTube वीडियो को अपलोड करते समय, अगर उससे बात नहीं बनती है फिर भी आपका views नहीं आता है, वीडियो के अंदर कोई भी ग्रोथ नहीं मिलती है, तो आप YouTube वीडियो को अपलोड करने के बाद views वगैरह नहीं आता है तो एक दो दिन बाद आप वो काम कर सकते हैं और उससे आपको डेफिनेटली रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। जैसा कि मैंने दोस्तों आपको प्रूफ दिखाया, ये वाला मेरा वीडियो था, 3 लाख से ज्यादा इस पर views हो गया है और काफी सारे वीडियो मेरे चल रहे हैं। मैंने तो आपको केवल इसी वीडियो का यहां पर प्रूफ दिखाया है। बहुत सारी वीडियोस के अंदर मेरा जो है YouTube सर्च से views आ रहा है, क्योंकि मैं यही ट्रिक का इस्तेमाल करता हूं। अब मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना है। आपने वीडियो क्रिएट कर लिया, youtube पर जब भी आप वीडियो को अपलोड करें उससे पहले आपको क्या करना है, चलिए आपको बताते हैं। उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को अपलोड करते समय या अपलोड करने से पहले आपको जाना है youtube पर और यहां पर दोस्तों लोगो पर क्लिक करने के बाद ये जो आपका ऑप्शन है टर्न ऑन इनकॉग्निटो, इसको दोस्तों यहां से जो है आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपने जो भी टॉपिक पर वीडियो बनाया है, ये दोस्तों पहला काम है। अभी दूसरा मैं आपको बताऊंगा, इससे अगर आपका views नहीं आता है तो आपको दूसरा ट्रिक इस्तेमाल करना है, वो आपका डेफिनेटली वर्क करेगा। और जैसा कि मेरी वीडियो पर किया है, मेरे पर यह पहला वाला काम नहीं किया, दूसरा वाला किया, उससे मेरा views आया, मेरा वीडियो सर्च में गया और यहां पर जो है उस पर लाइफ टाइम views आता रहेगा।
अब आपको जाना है दोस्तों यहां पर सर्च वाले ऑप्शन के अंदर और यहां पर आपको सर्च करना है जो भी आप जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो बनाना है या बना रहे हो या बना लिया है वो यहां पर आपको सर्च करना है। लाइक मैंने यहां पर बनाया है फैक्ट वीडियो डाउनलोड कैसे करें, तो मैं यहां पर केवल लिखूंगा fact video, fact video download. मैंने केवल डाउनलोड लिखा है, मैंने केवल डाउनलोड लिखा है और दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर YouTube जो है हमें कितने सारे कीवर्ड जो है सजेस्ट कर रहा है। अब आपको दोस्तों यहां से क्या करना है, इन्हीं कीवर्ड्स को दोस्तों यहां से आपको जो है कॉपी कर लेना है। बहुत सारे कीवर्ड आ चुके हैं। ये कौन से कीवर्ड हैं? ये वही कीवर्ड हैं जो YouTube पर ऑडियंस सर्च कर रही है। अब मेरी वीडियो तभी तो यहां पर सर्च में गई है, लेकिन इस ट्रिक ये को दोनों ट्रिक काम कर सकती हैं। अगर पहली वाली नहीं करती आपको दूसरा वाला यूज करना है, दूसरा वाला और ज्यादा बेहतरीन है, अभी उसको भी आपको बताऊंगा। तो मैंने यहां पर सर्च किया फैक्ट वीडियो डाउनलोड, केवल इतना सर्च किया, बहुत सारे कीवर्ड आ गए। इसको दोस्तों यहां से आपको कॉपी कर लेना है, स्क्रीनशॉट लेके उसे टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहां पर और भी कोई कीवर्ड सर्च करने, like how to download fact. देखो मैंने यहां पर फैक्ट डाला है, how to download fact, और बहुत सारे फिर से यहां पर कीवर्ड मुझे YouTube ने जो है यहां पर सजेस्ट कर दिए हैं। अभी इन्हीं कीवर्ड्स को दोस्तों आपको यहां से निकाल लेना है, ठीक है ना। आ, जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करता हूं, यहां पर स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहां पर मेरा ये वाला एक एप्लीकेशन है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये वाला इमेज टू टेक्स्ट, ये मेरे इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता है। उसके बाद दोस्तों मैं यहां से कॉपी करता हूं और यहां पर ये देखो मेरा यहां पर डला हुआ है, यहां पर मैं कीप नोट्स में जाऊंगा, यहां पर मैं आपको सर्च करके दिखाता हूं how to download fact. देखो यहां पर मैंने जो है ना क्या है, देखो बहुत सारे मैं यहां पर ऐसे कीवर्ड्स को निकाल लेता हूं, वो नहीं आ रहा है, मैंने डिलीट कर दिया। तो यहां पर जैसे मैंने ये वाले कीवर्ड्स निकाले थे, फेसबुक वीडियो डाउनलोड वगैरह कैसे करें, तो ये यहां पर आ रहा है। तो इस तरह से आपको यहां पर नोट्स में जो है जो है जो कीवर्ड है वो निकाल के यहां पर लिख लेने हैं। यहां से दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आप वीडियो को अपलोड करें, अपलोड करते समय आपको टाइटल में दो कीवर्ड और बाकी आपको डिस्क्रिप्शन में और टैग्स में जो है यहां पर डाल देने हैं। मैं आपको उसी वीडियो को दिखाना चाहूंगा। यहां पर मैं एडिट वाले ऑप्शन के अंदर जाऊंगा। एडिट वाले ऑप्शन के अंदर जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर मैंने जो है टाइटल के अंदर भी डाल रखा है फैक्ट वीडियो डाउनलोड कैसे करें और नो कॉपीराइट 10 मिलियन views करके ऐसे मैंने टाइटल के अंदर, और जो भी मैंने यहां से जो कीवर्ड निकाले थे मैंने अभी आपको दिखाए थे youtube पर, वो मैंने दोस्तों यहां पर डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल रखे हैं। तो इस तरह से आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल देने हैं। और यहां पर मैं टैग्स के अंदर आप दिखा, दिखा सकता हूं, तो यहां पर टैग्स के अंदर भी मैंने वही वाले कीवर्ड डाल रखे हैं। तो इस तरह से आपको दोस्तों इस पहली ट्रिक का यहां पर इस्तेमाल करना है। डेफिनेटली दोस्तों आपका वीडियो जो है सर्च में जाएगा और आपके पांच से छह views की जो समस्या है वो डेफिनेटली दूर हो जाएगी। अगर ये वाला ट्रिक काम नहीं करता है तो आपको क्या करना है, चलिए आपको बताते हैं। जो भी आपने वीडियो अपलोड किया है, लाइक मैंने यही वीडियो अपलोड किया है कि फैक्ट वीडियो कहां से डाउनलोड करें। अब मेरा ये वीडियो यहां पर जो पहला वाला ट्रिक है वो काम नहीं किया था, तो मैंने दोस्तों क्या किया, और यही काम आपको करना है, आपको उसी वीडियो के जो आपने अपलोड किया है जिस पर views नहीं आ रहा है, और ये काम दोस्तों आप अपनी रुकी हुई वीडियोस के अंदर भी कर सकते हैं। जो वीडियो आपकी रुक गई है, जो है views नहीं आ रहा है, रुकी पड़ी है, उसके अंदर भी आप ये काम कर सकते हैं। एनालिटिक्स के अंदर जाना है, दूसरा वाला ऑप्शन है दोस्तों यहां पर रीच वाला, ये देखिए रीच वाला, इसके अंदर जाना है और उसके बाद दोस्तों तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये देखिए YouTube search terms. यहां पर हमें YouTube खुद बता रहा है कि जो है YouTube पर जो ऑडियंस है वो क्या सर्च कर रही है। YouTube खुद बता रहा है कि आपको क्या कीवर्ड यहां पर जो है यूज करना है अपनी वीडियो के अंदर। इसी पर आपको दोस्तों नॉर्मली टैप कर देना है। अब जिस भी टॉपिक का आपका वीडियो है, जो भी कैटेगरी है, उससे रिलेटेड जो कीवर्ड है YouTube आपको खुद सजेस्ट करेगा कि ये वाले कीवर्ड अपने टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, टेक्स्ट में डालिए। तो यहां पर देखिए बहुत सारे कीवर्ड आ रहे हैं और मैंने यहां से जो है कीवर्ड्स को निकाला और अपनी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में, टाइटल में और वहां पर जो है मैंने उसे पेस्ट कर दिया, लगा दिया। डेफिनेटली दोस्तों यहां पर मेरा जो वीडियो है वो सर्च में चला गया और मैंने आपको जो है प्रूफ पहले ही दिखा दिया है। तो ये दो काम आपको करने हैं। पहला काम करिए, वो काम नहीं करता है तो ये दूसरा वाला यूज करिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं, मैं एनालिटिक्स के अंदर आपको दोबारा दिखा देता हूं, मेरा जो वीडियो है वो सर्च में जा रहा है और यहां पर दोस्तों देख सकते हैं आप जो है लाइफ टाइम इस पर जो है views आता रहेगा। तो दोस्तों यही वो ट्रिक है और ज्यादा कुछ नहीं है। वीडियोस को वायरल करने के लिए यही दो काम आपको करने पड़ते हैं। तो ये काम करिए, डेफिनेटली दोस्तों आपको रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा और ज्यादा कुछ इसके अंदर है नहीं। दोस्तों आशा करता हूं आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। हमने जो भी जानकारी आपको दी है वो आपकी समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन है या कुछ रह गया है दोस्तों नीचे कमेंट कर सकते हैं। डायरेक्टली बात करना चाहते हैं दोस्तों इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, यूजर नेम दोस्तों Technical Kochi है एंड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, इतना ही था। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो कुछ नया लेकर। जय हिंद, वंदे मातरम।